किसान भाइयों, जो नर्सरी आप देख रहे हैं पीछे, आप भी dhan ki nursury तैयार किए हैं तो नर्सरी तैयार करने के बाद जो एक मुख्य समस्या आती है कि नर्सरी जो है स्वस्थ है या अस्वस्थ है, इसकी जानकारी बहुत से किसान नहीं जान पाते हैं। तो आज की वीडियो में हम पूरी जानकारी आपको देंगे कि कैसे आप जानेंगे कि आपकी नर्सरी स्वस्थ है या अस्वस्थ है या किसी भी प्रकार की फंगल या बैक्टीरियल जो डिसीज़ है, बीमारी है आपकी नर्सरी की जो पौधे हैं उसमें है या नहीं। तो जो किसान जो सीधी बुआई करते हैं उनको नर्सरी लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो किसान जो रोपा विधि से dhan ki kheti करते हैं या हाइब्रिड dhan ki kheti करते हैं, लेकिन एक समस्या आपको आती है किसान भाइयों, जब आप आ, रोपा विधि से जब करते हैं तो नर्सरी अवस्था को हम ध्यान नहीं दे पाते हैं। नर्सरी में बहुत सारी समस्याएं होती है। फंगल या बैक्टीरियल डिसीज़ हमारी dhan ki nursury में है तो उसको हम नज़रअंदाज के सीधा हम रोपाई कर देते हैं, लेकिन क्या होता है उससे जो बीमारियां हैं पूरे फसल में फैल जाती है। लेकिन आज हम आपको ऐसे जानकारी देंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सी डिसीज़ है, क्या है, जिससे आप नियंत्रण आप नर्सरी अवस्था में ही कर पाएंगे। एक स्वस्थ नर्सरी से ही आप अच्छे फसल की कल्पना कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे हम जानेंगे कि हमारी नर्सरी स्वस्थ है या नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं किसान भाइयों, नर्सरी अवस्था जब हमारी आठ से दस दिन या पंद्रह दिन की हो जाती है तो उस दौरान हमारी जो नर्सरी में अगर आपको किसी भी प्रकार के पीले रंग के या धान की जो पत्तियां हैं ऊपर ऊपर से लाल होकर सूख रही हो या साइड की जो पत्तियां हैं हल्की पीली हो रही हो, तो उस प्रकार आपको समझ आ जाएगी कि इसमें जब मौसम में अचानक से परिवर्तन आता है, गर्म मौसम से आर्द्र मौसम की ओर जब आ, होती है, क्लाइमेट चेंज होता है, तो उस दौरान बैक्टीरियल व फंगल जो आ, जो फंगल जो डिसीज़ है वो एक्टिव हो जाते हैं या हमारी फसल में आ, ये <clears throat> लक्षण हमको दिखाई देने लगते हैं, या हमारी जो नर्सरी की जो धान है वो जिसकी ग्रोथ है बहुत ही कम हो रही हो, ऐसे अवस्थ ऐसे लक्षण भी अगर आपके dhan ki nursury में दिख रही है तो आप समझ जाइए कि आपकी नर्सरी में बैक्टीरियल या फंगस का अटैक हो चुका है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा किसान भाइयों, तो उसके लिए सबसे <clears throat> महत्वपूर्ण बात है कि किसान जो है लापरवाही हम करते हैं कि सीधी जो नर्सरी को निकाल कर हम बुआई सीधी धान के कर देते हैं, लेकिन अभी नर्सरी अवस्था में हम हमारी अगर फसल है तो उसको हम एक स्प्रे या दो स्प्रे कर फसल को स्वस्थ कर सकते हैं। लेकिन इसी नर्सरी को जब हम पौधे के रूप में लगा देते हैं तो हमारी जो लागत है पूरे खेतों में स्प्रे चलाना पड़ता है। तो आपको क्या करना होगा, ऐसे कोई भी लक्षण आपकी dhan ki nursury में दिख रही हो तो उस दौरान आपको स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एंटीबायोटिक एक लेना होगा। आ, उसके अलावा आपको कार्बेंडा मेनकोजेब या साफ पाउडर नाम से जो दवाई आती है इसको आपको आ, लेना होगा। और उसके अलावा आपको जो उन्नीस उन्नीस जो आती है उसका जो है रेती में मिलाकर आपको रेत में मिलाकर आपको नर्सरी में डालना होगा। स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और कार्बेंडा मेनकोजेब कोई भी कंपनी की आप ले सकते हैं। इसका स्प्रे करने के बाद आपको जो नर्सरी में कोई भी प्रकार की जो बैक्टीरियल और फंगल डिसीज़ की जो सिम्टम्स है आपको पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद ही आप नर्सरी को आपके धान के प्लॉट पे लगाइए, जिससे आपको स्वस्थ पौधे मिलेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी समझ आई होगी। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो और किसानों को शेयर करें ताकि उन तक ये जानकारी पहुँच सके। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम, वंदे मातरम।